नमस्कार दोस्तों, हिन्दु धर में देवी देवताओं के साथ साथ उनके वहनों का भी विशेष महत तो माना जाता है। लेकिन अगर बात करें भोलेनात की, तो उनका वहन नंदी के अनिको भक्त हैं। इसके इलावा भोलेनात के गले का हार वासुकी नाग के भी अनेको भक्त हैं। यही नहीं, महादेव के प्रियमास सावन के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिति के दिन इनका खास पर्व भी मनाया जाता है। यह पर्व भारत के कई हिस्सों में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता नाग पंचमी के दिन नाग देवता की पूजा आराधना की जाती है इस साल ये पर्व 9 अगस्त यानि कल मनाया जाएगा ये दिन काल सर्प दोश से मुक्ति के लिए विशिश माना जाता है शास्त्रों के अनुसार जिन लोगों की कुंडली में काल सर्प दोश हो या फिर सप पहले उपाय के तौर पर नाग पंचमी के दिन चांदी से निर्मित नाग नागिन का जोड़ा बनवाएं और उसका पूजन करने के पश्चाद बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें इससे आपकी कुंडली में काल सर्प दोश पूरी तरह से खत्म हो जाता है और आपको शुप प्रभाव भी मिलने लगते हैं दूसरे उपाय के तौर पर नाग पंचमी के दिन अगर संभव हो तो किसी ऐसे शिव मंदिर में जाएं जहां शिव जी की मूर्ती पर नाग नहीं हो वहां नाग प्रतिश्ठिक करवाएं मानेता है कि इस उपाय को करने से आपको ना शिव मंदिर में चढ़ाएं साथ ही इस दिन शिव जी को चंदन की लकड़ी या चंदन का इत्र चढ़ाएं और नित्य स्वम लगाएं साथ ही नाग पंचमी के दिन भगवान भोलेनात को प्रसन करने के लिए शिवलिंग पर विजया अर्क पुष्प धतूरा पुष्प फल चढ़ाएं तथा दूद से रूद्रा भिशेक करवाएं इससे महादेव की कृपा प्राप्थ होगी चौथे उपाए के तौर पर नाग पंचमी के दिन किसी शिव मंदिर में साफ सफाई जरूर करें साथ ही संभव हो तो शिव मंदिर में किसी तरह का नवनिर्मान करा सकते हैं या फिर मंदिर की मरम्मत या उसकी पुतायादी का भी कार्य करा सकते हैं पांचवे उपाए के तौर पर नाग पंचमी के दिन पूजा के दौरान इन मंत्रों का जाप अवश्य करें इससे आपकी हर्मनों कामना पूरी होगी नागेंद्र हाराय ओम नमा शिवाय ओम नाग देवताय नमा या नाग पंचमी मंत्र ओम नाग कुलाय विद्महे विश्दनताय धीमही तन्नो सर्प प्रचोधियात मंत्र का जाप करें तो दोस्तों नाग पंचमी के दिन अगर इन उपायों में से आप कोई भी उपाय कर लेते हैं तो आप भगवान शंकर और नाग देव की कृपा का पात्र बन सकते हैं वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही इन उपायों को अपनी दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें कुणले टेवी डस्क से प्रिया शर्मा की रिपोर्ट वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद